चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं हम। हमने क्या क्या कर लिया था सर? सर हमने कर लिया था branch account. Branch account में हमारा इंडियन branch और इंडियन branch के साथ डिपेंडेंट और डिपेंडेंट के अंदर भी हमारा एट कॉस्ट प्राइस वाला फिनिश्ड हो चुका है। एट कॉस्ट प्राइस वाला फिनिश्ड हो चुका है। अब हम बात करेंगे इससे आगे की कहानी। ठीक है, क्लियर है वॉइस? ठीक है, ओके। अब बात करेंगे इससे आगे की कहानी। अब हम करने वाले हैं सर, हम करने वाले हैं branch account, branch account और वो भी at IP price, at IP price, at IP price. अच्छा सर, जी हाँ सर, ये होता क्या है आईपी प्राइस? सबसे पहले कुछ शब्द है उसको क्लियर कर देते हैं। इनवॉइस प्राइस, या फिर सेलिंग प्राइस, हम्म, या फिर हम ऐसे लिखते हैं, हम सेलिंग प्राइस को, सेलिंग प्राइस को ही कहते हैं हम इनवॉइस प्राइस, या फिर आप कह लो आईपी, इसके ब्रैकेट में लिख देते हैं, या फिर कह लो लोडेड प्राइस। जो ये शब्द है ना, कई बार आपको इससे पाला पड़ने वाला है, तो इसलिए मैंने इन शब्दों का इस्तेमाल यहीं पे कर लिया।
आईपी का मीनिंग यानी सर बड़ी बेसिक सी चीज है। अगर हम बात करते हैं सर किसकी, इनवॉइस प्राइस की, यानी आईपी प्राइस की, तो वो कुछ भी नहीं है, नथिंग, इट इज सेल्स, उसे सेलिंग प्राइस कहते हैं। जैसे मान लेते हैं एग्जाम्पल, मैं कुछ एग्जाम्पल लूँगा, बताते जाइएगा आप। अगर मैं दस रुपये का सामान खरीदता हूँ, मेरा कॉस्ट है दस रुपये का, अगर उसे मैं सेल करता हूँ कितना, बारह रुपये में, तो मेरा जो आईपी प्राइस होगा ना, वो आईपी प्राइस मेरा होगा बारह रुपये, ठीक है ना। दस रुपये का सामान को मैं दो रुपये के प्रॉफिट पे बेचूँगा, जवाब दीजिएगा मुझे, दस रुपये के सामान को मैं दो रुपये के प्रॉफिट पे बेचूँगा, दो रुपये के मैं प्रॉफिट पे बेचूँगा, तो दो रुपये पे प्रॉफिट पे बेचने का मतलब ये हो गया बारह रुपये, और ये जो बारह रुपये होगा दैट इज आईपी प्राइस। यानी IP price is nothing. IP price क्या है सर? आईपी प्राइस सिर्फ और सिर्फ हमारा है, हमारा क्या है sir? IP price selling price. IP price हमारा क्या है सर? सेलिंग प्राइस है, करेक्ट, क्लियर है। तो आईपी प्राइस क्या होता है? सिर्फ सेलिंग प्राइस होता है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। चलिए सर, <clears throat> यानी सर एक बात तो क्लियर हो गई कि आईपी प्राइस मतलब सेलिंग प्राइस है। अब मैं एक छोटी सी बात करूँगा, एक मैं आपके सामने एक अकाउंट बनाने जा रहा हूँ, आप ध्यान दीजिएगा इस अकाउंट को। एक अकाउंट बनाने जा रहा हूँ मैं, ये मैंने आपके सामने अकाउंट बनाया। मान लेते हैं मैं एक ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ, ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ जो कि अभी हाल फिलहाल में आपने किया है, तो ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ, ट्रेडिंग अकाउंट बना रहा हूँ एक मैं। ट्रेडिंग अकाउंट में देखा जाए तो सबसे पहले हमने क्या लिखा, मैं एक चीज़ बताता हूँ आपको। मैंने सामान गुड्स परचेज किया, गुड्स परचेज किया पाँच हज़ार रुपये का, इसके ऊपर प्रॉफिट मैं रखूँगा दो हज़ार रुपये और इसको मैं सेल्स करने वाला हूँ सात हज़ार रुपये, सात हज़ार रुपये, ठीक है। तो मैंने सेल्स बाय साइड में सेल्स लिखा, बाय साइड में सेल्स लिखा सात हज़ार रुपये का, ठीक है। और मान लो, मान लो branch और एक है हमारा हेड ऑफिस। हेड ऑफिस क्या सारी बातें branch को बताएगा? क्या हेड ऑफिस ये बताएगा कि मैं दस का सामान बारह रुपए में बेच रहा हूँ? क्या हेड ऑफिस बताएगा कि आपको मैं इतने का सामान इतने में बेच रहा हूँ? तो कई बार हेड ऑफिस नहीं बताता। जब हेड ऑफिस नहीं बताता ना कि इतने रुपए का सामान हम इतने रुपए में बेच रहे हैं, जब हेड ऑफिस नहीं बताता तो ऐसे सिचुएशन में branch को जो इसने गुड्स सेंड किया, मान लेते हैं इसने branch को सेंड किया सात हजार रुपए का, तो गुड्स सेंड जो होता है वो तो इधर ही लिखेंगे, यानी एक तरीके से जो परचेज कह लो, या फिर कह लो गुड सेंट, तो वो तो इधर ही लिखेंगे, कितना लिखेंगे? सात हजार। और बेच भी दिया कितने का? सात हजार। मेरा सवाल ये है कि आप मुझे यहाँ से निकाल के बता दीजिए सर, क्या निकाल के बताइए, आप प्रॉफिट निकाल के दिखाइए। तो नेट प्रॉफिट आपका आएगा शून्य, जीरो आएगा। सर नेट प्रॉफिट क्या आएगा? जीरो आएगा। इसका मतलब सर अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर कोई भी चीज अगर आपका सेलिंग प्राइस पे हो, दोनों साइड अगर कोई चीज सेलिंग प्राइस पे होगी तो ऐसे सिचुएशन में प्रॉफिट निकालना मुश्किल है। ऐसे सिचुएशन में क्या प्रॉफिट निकालना मुश्किल है। तो क्या किया जाए सर, क्या किया जाए सर, क्या किया जाए? एक इसका तरीका है, मैंने तरीका निकाला है एक, हम क्यों ना इसके अंदर से जो प्रॉफिट दो हज़ार है उसे हटा दें। तो एक तो तरीका यहाँ है कि लेस कर दो भैया यहाँ से प्रॉफिट जो इसके अंदर जोड़ा है दो हज़ार, तो ये बनेगा सर हमारा पाँच हज़ार। अब टोटल करेंगे तो दो हज़ार रुपये हमारा प्रॉफिट निकलेगा। लेकिन ये तरीका अच्छा नहीं है, इसका एक और तोड़ निकाला है, एक और तोड़ निकाला है। सर क्या तोड़ है इसका? इस पे जो प्रॉफिट है ना उसका प्रॉफिट को बाय साइड में लिख दो। बाय साइड में अगर मैं दो हज़ार लिख दूं, यानी इसके प्रॉफिट को बाय साइड में दो हज़ार लिख दूं और यहां पे लिख दूं मैं लोडिंग, यहां पे लिख दूं मैं लोडिंग। सर लोडिंग क्या होता है? लोडिंग क्या होता है सर? लोडिंग होता है हमारा, लोडिंग या लोडेड। सर लोडिंग होता है जिसमें हमारा प्रॉफिट इंक्लूडेड होता है, प्रॉफिट को ही लोडिंग कहते हैं हम। लोडिंग क्या होता है सर? प्रॉफिट को ही लोडिंग कहते हैं हम। तो बड़ी सीधी सी बात है, हमारा प्रॉफिट इज इक्वल टू, इसको हम क्या कहेंगे? लोडिंग कहेंगे। और साथ के साथ इसको एक और नाम से जाना जाएगा सर, एक और शब्द आपके लिए आ रहा है, न्यू शब्द। सर एक और शब्द कौन सा लेके आओगे सर आप? एक और शब्द लेके आएंगे हम, क्या हम लेके आएंगे एक और शब्द जिसका नाम है रिजर्व। रिजर्व, जिसका नाम है रिजर्व। भाई इतना लेट क्यों आए हैं बच्चे?
मैंने फोन किया था आपने उठाया नहीं, मुझे लगा अपडेट लगा होंगे।
नहीं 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 नहीं, मैं थोड़ी वही सुबह सात बजे के क्लास है, मैं तो डेली लेता हूँ सुबह सात एक।
कॉल आया फिर मेरे को लगा आ, आ रहे होंगे मैं आ रहा हूँ।
हाँ।
मैं तो अभी पाँच।
चलो कोई बात नहीं, मैं दोबारा से फटाफट से क्विकली समझा देता हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है branch का, एक बार दोबारा रिमाइंड करा देता हूँ। एक बात और भी मैं क्लियर कर दूं, जिन बच्चों का ये टॉपिक रह जाएगा वो रह जाएगा। अरे आपकी आज का मैंने मैसेज करना भूल गया, आपकी क्लास आज शिफ्ट की थी मैंने, मैंने semester 1 वालों का रखा है आज, अगली क्लास आपकी टीटीएस में रहेगी, मतलब जो है, ठीक है।
हाँ सुबह ही रखूंगा मैं। तो सर ट्रेडिंग अकाउंट, मेरा कहना है समझिए आप कि हम कर रहे हैं branch account at IP price. Sir what is the IP price? तो आईपी प्राइस होता है selling price is equal to invoice price, और इनवॉइस प्राइस को ही शॉर्ट फॉर्म में क्या बोल दिया गया है, आईपी प्राइस। तो sale selling price is equal to IP price, और उसको लोडेड प्राइस भी बोलते हैं हम। उसे कौन सा प्राइस बोलते हैं, लोडेड प्राइस। जैसे कि मैं एग्जांपल ले रहा था मैं कि दस रुपए वाला, अभी अभी बच्चे आए हैं थोड़ा लेट, तो मैं दोबारा बता देता हूँ। जैसे दस रुपए वाला सामान अगर मैं बारह रुपए में बेचता हूँ तो जो दस रुपए है इसे बोलेंगे कॉस्ट प्राइस, और जो बारह रुपए है इसे बोलेंगे हम आईपी प्राइस। तो आईपी प्राइस का फंडा क्लियर है कि आईपी प्राइस क्या होता है। आप बिल्कुल दिमाग से अपने मन में एकदम से ऐसा ना ले लें कि आईपी प्राइस का कुछ होने वाला है। सर ना, सर ना, आईपी प्राइस का कुछ भी ऐसा नहीं होगा। आईपी प्राइस का मतलब सेलिंग प्राइस को ही थोड़ा सा नाम मॉडर्नाइज कर दिया गया, उसको क्या बोला गया, आईपी प्राइस। अब कहानी यहां से देखिए स्टार्ट होता है। <clears throat> हमें सारी चीजें आईपी पे दे दी जाए। जैसे मैंने कहा कि मैंने एक सामान खरीदा पांच हजार का और उसके अंदर प्रॉफिट जोड़ा दो हजार का, तो मुझे कितने का पड़ गया सर, सात हजार रुपए का। हेड ऑफिस कभी भी branch को ये बात नहीं बताता कि मैं तुम्हें इतने रुपए का सामान इतने में भेज रहा हूं। वो तो बोलता है ले जा भाई सामान बेच और पैसे शाम को लाके दे दे। तो इस सिचुएशन में मान लेते हैं एक मैंने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया रफली, वैसे ट्रेडिंग है नहीं, मैंने रफली ट्रेडिंग बना दिया। तो सेल्स कितना है सर, सेल्स कितना है सर यहाँ पे, सेल्स सात हजार है। अगर सेल्स सात हजार और परचेज को भी मुझे पता ही नहीं है तो मैंने परचेज या गुड्स सेंट भी मैं सात हजार रखूं तो मेरा प्रॉफिट क्या आ गया, जीरो। तो ये तो बड़ी समस्या हो गई कि branch का तो कभी प्रॉफिट निकलेगा ही नहीं अगर हेड ऑफिस सेलिंग प्राइस पे सारी चीजें भेज रहे हैं तो। तो ऐसे सिचुएशन में जितना प्रॉफिट का पार्ट है ना उसके दूसरे साइड अगर लिख दें, यानी हम लोडिंग के नाम से लिख दें इसको, लोडिंग के नाम से कितना प्रॉफिट है दो हजार, तो that is ये नाइन थाउजेंड आएगा, नाइन थाउजेंड आएगा। अब आप देखोगे आपका प्रॉफिट कितना आ गया दो हजार। तो हमें क्या करना है, लोडिंग का मतलब क्या है, लोडिंग का मतलब प्रॉफिट, और प्रॉफिट को क्या बोलते हैं, लोडिंग। लोडिंग के अलावा हम एक रिजर्व के नाम से भी जानते हैं उसको, रिजर्व। तो जब भी किसी चीज पे सेल्स के अलावा, सेल्स के अलावा किसी चीज पे अगर प्रॉफिट इंक्लूडेड होगा तो उसके प्रॉफिट को हटाना है। हटाने के लिए जितना पार्ट प्रॉफिट का जुड़ा हुआ है उसके बाय साइड में रख देना है, उसके बाय साइड में रख देना। मान लो मैंने लिखा यहां ओपनिंग स्टॉक, मैंने लिखा यहां ओपनिंग स्टॉक, और ओपनिंग स्टॉक मैंने लिखा चार हजार, और मैं आपको एक बात बता दूं कि इसके अंदर हजार रुपए क्या जुड़ा हुआ है, हमारा प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। तो ओपनिंग स्टॉक जो है ये किस पे है, आईपी पे है। अगर आईपी पे ओपनिंग स्टॉक है तो मतलब ओपनिंग स्टॉक किस प्राइस पे है, सेलिंग प्राइस पे है। तो सेलिंग प्राइस अगर इधर भी रखूं तो फिर हमारा प्रॉफिट तो निकलेगा ही नहीं। तो इस सिचुएशन में इसका फिर से क्या निकालना पड़ेगा, क्या निकालना पड़ेगा, इसका निकालना पड़ेगा लोडिंग। और लोडिंग कितना आएगा, हजार रुपए। मान लो क्लोजिंग स्टॉक, क्लोजिंग स्टॉक हमारा छह हजार रुपए है और ये भी आईपी पे है, और अगर मान लेते हैं इसके अंदर पांच सौ रुपए का प्रॉफिट इंक्लूडेड है तो फिर गलत हो जाएगा। अब इस क्लोजिंग स्टॉक का लोडिंग हमें इधर निकालना पड़ेगा, तो लोडिंग कितना आएगा इधर सर? पांच सौ रुपए। तो आपको फंडा क्लियर हो रहा है कि हमें उस कुछ ऐसे आइटम है जिसके लोडिंग को हमें इधर करना होगा या फिर इधर करना होगा, ये पॉसिबिलिटी हो सकता है। तो सर लोडिंग क्यों निकाल रहे हैं? ताकि हम एक्चुअल, क्योंकि किसी भी अकाउंट के अंदर सेल्स अकेला राजा होता है, बाकी सब कौन से प्राइस पे होता है? कॉस्ट प्राइस पे। सिर्फ ये रहेगा किस प्राइस पे? सेलिंग प्राइस पे, और बाकी सब किस पे रहने वाला है? कॉस्ट प्राइस पे। अगर बाकी सभी को भी मैंने सेल्स प्राइस पे कर दिया तो निकलेगा ही नहीं कुछ, तो कट पिट के क्या आ जाएगा हमारा? जीरो आ जाएगा। ध्यान रहे। तो हमें लोडिंग प्राइस थोड़ा बहुत समझ में आ गया सर। अब मुद्दे की बात सर, किस किस पे लोडिंग प्राइस होगा ये बता दीजिए, किस किस पे लोडिंग प्राइस होगा ये बता दीजिए। तो मैं सिंपल सी बात कहता हूं, लोडिंग जो निकाला जाएगा, जो लोडिंग निकाला जाएगा, और लोडिंग को थोड़ा सा हम रिजर्व भी बोल सकते हैं, जो निकाला जाएगा किस किस पे होगा? नंबर वन।
चलो ठीक है, बता देते हैं। <clears throat> तो मैंने क्या बताया सर, जो लोडिंग निकाला जाएगा ना, वो लोडिंग किसके ऊपर निकाला जाएगा? नंबर वन लोडिंग निकाला जाएगा हमारा। इसे मैं हटा के लिख देता हूँ, फिर से हटा के लिख देते हैं, थोड़ा वॉइस की दिक्कत आ गई थी, कोई बात नहीं। जो लोडिंग निकाला जाएगा नंबर वन निकाला जाएगा गुड्स सेंट के ऊपर। सर नंबर टू किस पे निकाला जाएगा? ओपनिंग, ओपनिंग स्टॉक के ऊपर सर। नंबर तीन किस पे निकाला जाएगा? क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर, क्लोजिंग स्टॉक के ऊपर, क्योंकि ये सारे ना आपके आईपी पे गिवन होंगे। और लोडिंग तभी निकलेगा जब क्वेश्चन कह दे ये किस पे है, ये आईपी पे है तभी निकलेगा। और नंबर चार आपका क्या है सर? नंबर चार हमारा है return, return, return to head office, debtor नहीं, रिटर्न टू हेड ऑफिस। <clears throat> इसके बाद इसको एक अकाउंट में फिल करते हैं। अकाउंट वही branch account रहेगा जैसे कि हमारा पहले branch account था, वही branch account रहने वाला है। तो branch account में मैंने सबसे पहले क्या लिख लिया सर? सबसे पहले लिख लिया ओपनिंग बैलेंस। ओपनिंग बैलेंस में ओपनिंग स्टॉक और ब्रैकेट में मैंने लिखा आईपी। इसके बाद डेटर और फर्नीचर जो नॉर्मली हम लिखते आए थे वही लिखा हमने। इसके बाद गुड सेंट, गुड सेंट के भी देखो ब्रैकेट में मैंने लिखा हुआ आईपी, इसका मतलब सर ये किस पे है? लोडेड प्राइस पे है। इसके बाद आगे देखा जाए तो expense meet by head office, क्या क्या? Salary, rent, general expense, other expense, ये सारा क्या है? सैलरी मीट बाय आपका किसके द्वारा? एचओ के द्वारा। अब <clears throat> मैंने क्या समझाया, कई बार ऐसा हो सकता है सर, सर कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको ना गुड सेंट, गुड सेंट सारी चीजें आईपी पे दे रखा और गुड सेंट दे दे आपको पांच हजार रुपए और वो किस पे दे दे सर? कॉस्ट पे, और आपको बता दे इसके ऊपर जो लोडिंग है, उसके ऊपर जो लोडिंग है, लोडिंग एक हजार का है। तो आपने यहाँ पांच हजार नहीं लिखना, आपने यहाँ कितना लिखना है? छह हजार बना के लिखना है। उसके बाद इसका एक हजार रुपये लोडिंग इस साइड में आपने लिख देना है। समझ में आ रहा है यहां तक? ठीक है। बाय साइड में अब क्या आ जाएगा sir? Remittance, remittance by side में आ जाएगा हमारा रेमिटेंस आ जाएगा सर। बाय साइड में अगर रेमिटेंस की बात करें तो क्या क्या आएगा? कैश सेल्स, नगद में जो बेचा, और कलेक्शन, किससे collection? From debtor, collection from debtor. समझ रहे हो यहाँ तक? ये तो हो गया हमारा ये। इसके बाद सर, इसके बाद और क्या रहेगा? बाय साइड में आ जाएगा आपका रिटर्न, रिटर्न टू एचओ, और ये भी किस पे रहने वाला है? आईपी पे रहेगा। और फिर इधर आ जाएगा by, by closing, closing balance, by closing, इसको ना बैलेंस सीडी भी लिख सकते हो आप। किसका हो जाएगा सर? सबसे पहले स्टॉक रहेगा, स्टॉक आईपी पे, डेटर, डेटर के बाद फर्नीचर। सर इसके अंदर ना दो चीजें और एक्स्ट्रा ऐड करने वाला हूँ मैं। क्या दो चीजें एक्स्ट्रा जो पिछले में नहीं था? एक होता है हमारा यहाँ शॉर्टेज। क्या होता है हमारा? शॉर्टेज। शॉर्टेज हमारा एक तरीके का लॉस माना जाता है यहाँ पे, या तो शॉर्टेज होगा या स्पॉइलेज होगा। तो जब कभी भी शॉर्टेज होगा या स्पॉइलेज होगा उसे बाय साइड में लिखेंगे। क्या? शॉर्टेज, शॉर्टेज, या फिर बाय साइड में आएगा spoilage, spoil, S P, spoilage. Shortage आ जाए या स्पॉइलेज आ जाए वो किधर आएगा? और ये माना जाता है हमारा कौन सा लॉस सर? एबनॉर्मल लॉस। इसको तो हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। इसे क्या माना जाएगा? एबनॉर्मल लॉस। तो ये भी यहीं आएगा अगर सवाल में दे रखा हो तो। कई बार एग्जामिनर आपसे पूछ लेगा कि आप शॉर्टेज निकालिए तो सब कुछ दे देगा आपको, तो जी जो भी बैलेंसिंग फिगर आएगा वो क्या आ जाएगा? शॉर्टेज आ जाएगा, ठीक है ना। तो अगर कोई स्टॉक, सिंपल सी बात है ना, इधर से हम माल लेके आए और माल में मान लेते हैं स्पॉइलेज का मतलब होता है नष्ट हो जाना, या प्लीफर्ड भी लिखा होता है कई बार, प्लीफर्ड, प्लीफर्ड। सर प्लीफर्ड क्या होता है? जैसे दुकान के अंदर चूहे छोटे मोटे सामान को खा जाते हैं, ठीक है, तो उसे प्लीफर्ड बोल देते हैं हम, या प्लीफ्रेज बोल देते हैं, ठीक है ना, छोटे मोटे प्लीफ्रेज, प्लीफ्रेज, तो वो भी इधर। तो यानी सिंपल सी बात है, हमारा स्टॉक आ रहा है तो इस साइड आएगा, और स्टॉक किसी भी कारणवश, किसी भी रीजन से हमारा स्टॉक खराब होगा तो किधर लिख देंगे हम? बाई साइड में लिख देंगे। और इन सभी पे भी लोडिंग होगा, यानी सर इसका मतलब नंबर पाँच भी होगा। हाँ, क्या आपका any kind of abnormal loss, normal loss. और सर एबनॉर्मल लॉस क्या होता है हमारा? एबनॉर्मल लॉस हमारा होता है और प्लीफर्ड या शॉर्टेज स्पॉइलेज या फिर प्लीफर्ड, तो ये और ऐड कर दिया मैंने। यहाँ तक करने के बाद, यहाँ तक करने के बाद आपका ये तो नॉर्मली तीन चीजें बस ऐड ऑन किया है। यहाँ तक करने के बाद आपने सारी चीजें कर दिया है। अब यहाँ तक करने के बाद आपको एक काम करना है सर। सर क्या काम करना है यहाँ तक करने के बाद? आपको सभी का लोडिंग लिखना है। तो यहाँ से लोडिंग इस साइड आएगा और यहाँ की लोडिंग इस साइड आएगा। तो यहाँ से लोडिंग देखते जाते हैं किस पे निकलेगा, किस पे, अरे इस पे निकलेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे बाय, कहीं भी लिख दो जहाँ जगह मिले, बाय स्टॉक, या तो फिर स्टॉक रिजर्व लिख दो और ब्रैकेट में ओपनिंग स्टॉक पे, है ना, या तो स्टॉक रिजर्व लिख दो या लोडिंग और ब्रैकेट में। मैं लोडिंग शब्द भी इस्तेमाल कर लूँगा, लेकिन आप एक ही करना, ठीक है ना। स्टॉक रिजर्व कर लो या लोडिंग कर लो, या फिर मैं इसको मिटा के लिख ही देता हूँ यहाँ पे। हम दूसरा शब्द क्या लिख सकते हैं सर? बाय लोडिंग। लोडिंग पता है मैं क्यों लिखता हूँ? क्योंकि ये थोड़ा कम स्पेस लेता है, देख रहे हो ना, इसलिए मैं लोडिंग शब्द का इस्तेमाल कर लेता हूँ। बाकी किताब में आ, स्टॉक रिजर्व भी कई बार इस्तेमाल होता है और कई बार लोडिंग शब्द का भी इस्तेमाल होता है, ठीक है ना। चलिए सर इधर हो गया, और किसी पे निकलेगा क्या इधर बताओ? जी हाँ, गुड सेंट पे निकलेगा। और किस पे निकलेगा? गुड सेंट पे निकलेगा। तो बाय साइड में देखा जाए तो by loading, by loading sir loading किस पे निकलने वाला है सर? गुड सेंट पे निकलेगा लोडिंग। और कोई आइटम है कि इधर लोडिंग निकालने वाला? कोई आइटम है क्या लोडिंग निकालने वाला? नहीं। अब इधर चेक करते हैं, क्या सेल्स पे लोडिंग निकालेंगे अपन? नहीं निकालेंगे। क्या कलेक्शन फ्रॉम डेटर पे निकालेंगे? सर नहीं निकालेंगे। क्या रिटर्न टू एचओ पे निकालेंगे? बिल्कुल, इस पे लोडिंग निकलेगा, तो इधर लिख देंगे टू लोडिंग, लोडिंग, और ये किस पे है? रिटर्न पे। क्या रिटर्न के बाद लोडिंग के बाद आगे आ जाते हैं, क्या स्पॉइलेज पे निकलेगा? जी हाँ, स्पॉइलेज पे भी निकलेगा, शॉर्टेज पे भी निकलेगा। मैं शॉर्टेज के ऊपर ना स्टार बना देता हूं अभी, इसके ऊपर काम करना बाकी है तो मैं इसका लोडिंग अभी नहीं लिख रहा। स्पॉइलेज पे निकलेगा। क्या सर प्लीफर्ड पे निकलेगा? सर निकलेगा। मुझे तो लिखना कुछ और था, मैंने लिख कुछ और दिया। लोडिंग, इसके बाद क्या है? प्लीफर्ड, उसके लिए भी शब्द का इस्तेमाल करना है लोडिंग।
ये आगे रिफंड नहीं देगा।
चलिए, इतना करने के बाद आपका अकाउंट बन के हो गया तैयार। अकाउंट जब बन के तैयार हो गया तो इधर जब निकलेगा तो टू नेट प्रॉफिट या टू प्रॉफिट कह लो। बस अकाउंट में यही था, बस अकाउंट में चेंजेस क्या था, यही था। क्या था सर? branch account पुरानी बातें हैं, जैसे पहले बनाया था वही है। बस यहाँ पे लोडिंग का काम किया हमने कि जिस जिसके ऊपर लोडिंग निकल रहा था उसको हमने बाय या टू साइड में लिख दिया। अब मुद्दे की बात होती है ना कि एग्जामिनर लोडिंग आपको आसानी से नहीं बताएगा, एग्जामिनर लोडिंग आपको आसानी से नहीं बताएगा। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जैसे हमेशा कहा जाएगा क्या सर हेड ऑफिस है, head office send goods, send goods कहेगा ये हमेशा कॉस्ट प्लस 25%, कुछ ऐसा शब्द का इस्तेमाल करेगा। और आपको दे दिया उसने गुड्स सेंट 5000 और ब्रैकेट में आईपी। हेड ऑफिस क्या कहता है, हम कॉस्ट के ऊपर 25% प्रॉफिट को रखेंगे और भेज देंगे branch को, और किसको भेज देंगे सर? branch को। और branch को जो भेजा गया ना, वो भेजा गया कितने में सर? पाँच हज़ार रुपये में। तो सबसे पहले आप मुझे ये बताइए, ये पाँच हज़ार रुपये सेलिंग प्राइस है या फिर ये पाँच हज़ार कॉस्ट है? क्योंकि इसके ब्रैकेट में आईपी लग गया तो इसका मतलब ये कौन सा प्राइस है? सेलिंग। जिसके भी ब्रैकेट में आईपी लग जाता है वो क्या बन जाता है सर? सेलिंग प्राइस। तो सर ये पाँच हज़ार रुपये हमारा क्या है सर? सर पाँच हज़ार रुपये सेलिंग प्राइस है। और ये हमारा क्या है सर? आप देखा जाए तो यहाँ पे बोलता है इसके अंदर प्रॉफिट इंक्लूडेड कितने परसेंट है, लेकिन 25% किस पे इंक्लूडेड है? कॉस्ट पे। तो हम इसके ऊपर तो 25% नहीं निकाल सकते ना, हमने फाइनल अकाउंट में देखा था। तो यानी बड़ी सीधी सी बात है, जब हम अकाउंट को प्रिपेयर करेंगे तो अकाउंट को प्रिपेयर करने के बाद हमें गुड सेंट इधर लिखना है, और गुड सेंट मैंने इधर लिखा 5000, तो इसका लोडिंग तो मुझे इधर लिखना है ना। तो समस्या ये आ जाती है सर कितना लोडिंग लिखेंगे। तो अगर आप सोच रहे हो कि 5000 पे 25% निकाल के 1250 कर दें हम, तो गलत सोच रहे हो, ये नहीं होगा। 5000 पे 25% नहीं निकालना, आपको क्या करना होगा, आपको मानना पड़ेगा। जैसे कि आपका क्या होता है, sales is equal to cost plus में जीपी या आईपी कह दो। सेल्स आपको गिवन है सर 5000, कॉस्ट नहीं गिवन है एक्स, और जीपी किसके ऊपर है सर, कॉस्ट की बात कर रहे हैं, तो एक्स बाई कितना आ जाएगा, 4 आ जाएगा। इस वैल्यू को आप सॉल्व करेंगे तो एक्स का वैल्यू आपको निकल के आ जाएगा 4000। 4000 रुपये क्या निकल के आया सर, 4000 निकल के आया आपका कॉस्ट। तो प्रॉफिट कितना होगा सर, प्रॉफिट होगा हमारा 1000। तो हमें इधर जो लोडिंग में लिखना है वो लोडिंग कितना लिखना है सर, वो लिखना है एक हज़ार। समझे बात आप? यानी आपको परसेंटेज के टर्म्स में देगा, लेकिन मान लो ये कहता है गुड सेंट, आपका गुड सेंट कहता है आपको कॉस्ट प्लस 25 परसेंट की जगह पे कहता है सेल्स, गुड सेंट कहता है यहाँ पे, शब्दों को देखिएगा, शब्दों का कमाल है यहाँ। मैंने कहा goods send at at profit on sale twenty percent. Sir इसका मतलब क्या हुआ, जो गुड्स जा रहा है, जो मैंने गुड्स भेजा है वो प्रॉफिट पे कितने परसेंट है सर बताइए? बीस परसेंट। इसका मतलब अब हमें इतना झमेला नहीं करना, हमारा गुड्स सेंट यहाँ पे मात्र पाँच हजार आएगा और इसका प्रॉफिट डायरेक्टली हम बीस परसेंट निकालेंगे। किस पे सर? पाँच हजार के ऊपर बीस परसेंट निकालेंगे, जो कि आ जाएगा एक हजार रुपये। समझ रहे हैं बात को आप? यानी आपको सेलिंग प्राइस दे रखा है, यानी इसका मतलब समझे हम बात को तो हमारे साथ ऐसा कहानी कर सकते हैं, ये क्या कर सकते हैं, आपको सेल्स दे दे, सेल्स दे दे और जो बोले प्रॉफिट और बोले आपको जीपी, या मैं बोलूँ अगर बोलता है आपको प्रॉफिट, वो प्रॉफिट आपका डिपेंड करेगा। सेल्स दे दे मान लेते हैं कि एक हज़ार रुपये और प्रॉफिट जो दे दे वो प्रॉफिट दे दे आपका ऑन सेल्स ट्वेंटी परसेंट। तो ऐसे सिचुएशन में अगर मैं आपसे प्रॉफिट पूछूँ तो बड़ा आसान है जवाब देना। सर क्या होगा, क्योंकि सेल्स ही दे रखा है और प्रॉफिट भी सेल्स पे है, तो ऐसे सिचुएशन में सीधा बीस परसेंट निकल के क्या आ जाएगा, दो सौ रुपये। पहली कहानी देखिए, आपको समझ में आया। दूसरा आपके साथ क्या कर सकता है वो, दूसरा आपको कर सकता है सेल्स दे दे और सेल्स दे दिया उसने एक हज़ार रुपये और कह दे profit, profit on cost, profit and cost, और दे दिया उसने ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो ऐसे सिचुएशन में आपसे पूछ ले कि प्रॉफिट निकालिए, तो आप प्रॉफिट नहीं निकाल सकते क्योंकि ये सेल्स है और ये क्या है हमारा कॉस्ट है। तो ऐसे सिचुएशन में आपको क्या करना होगा, लेट एक्स करके करना होगा। यानी सर हमारा sales is equal to, sales is equal to cost plus में, कॉस्ट प्लस में क्या आएगा, प्रॉफिट। और सेल्स कितना है बताइए, हजार। कॉस्ट कितना होगा नहीं पता, तो इसको क्या मान ले, एक्स। और प्रॉफिट किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, कॉस्ट के ऊपर। तो यानी क्या हो जाएगा, एक्स बाय फोर। जब एक्स की वैल्यू आप सॉर्ट आउट करेंगे तो आपका आ जाएगा यहाँ पे, एक्स की वैल्यू सॉर्ट आउट करेंगे तो आ जाएगा आठ सौ, ठीक है ना। यानी आप जब सॉल्व करेंगे तो इसका मतलब सर प्रॉफिट कितना होगा, प्रॉफिट होगा ये क्या आया हमारा? कॉस्ट, कॉस्ट आया, और कॉस्ट आने के बाद प्रॉफिट 200 है तो इसके ऊपर हमने प्रॉफिट लगा दिया। नहीं समझे आप? देखो आपका कॉस्ट आ गया कितना 800, सेल्स आपका कितना है, अगर कॉस्ट आपका निकल गया 800 तो प्रॉफिट तो भैया 200 कमाया होगा। समझे बात आप? तो ये इस तरीके से हो सकता है, यानी दूसरे पैटर्न में आपको ये दे सकता है। दूसरा तरीका आपको एक ये भी बताया गया था, आ, वैसे मैंने पहले डिस्कस किया था, आप सिंपल कर सकते हो। आपको सेल्स दे रखा है और इसके अंदर प्रॉफिट इंक्लूडेड है, तो प्रॉफिट कितना इंक्लूडेड है, बीस, आ, पच्चीस परसेंट, तो डिवाइड 125 करिए और इनटू में कितना करिए सर, 25 करिए, तो आपका जवाब अगेन आ जाएगा।
नीचे वाला थोड़ा।
ठीक है ना। आप ये वाला फॉलो करिए चाहे ऐसे करिए, बाकी मैं कुछ एक परसेंटेज लिख दूंगा, उसी परसेंटेज पे एग्जामिनर पूछेगा हर बार, जैसे कि हमने पहले भी लिखा है। चलिए और क्या बोल सकता है और कैसे उलझा सकता है आपको? चार तरीके से ज़्यादा उलझाने का उनके पास रास्ता है ही नहीं। हो सकता है कि आपको क्या दे दे, वो कॉस्ट दे दे 1000 और क्या कहे, प्रॉफिट कह दे वो, और प्रॉफिट किस पे कहे, ऑन कॉस्ट कह दे। प्रॉफिट ऑन कॉस्ट कितना कहता है सर, 20% कहता है। तो सर प्रॉफिट कितना आएगा, कौन बच्चा बताएगा प्रॉफिट कितना आएगा? ये भी कॉस्ट और ये भी कॉस्ट और 20% है, बताओ प्रॉफिट कितना आएगा, जल्दी बताओ प्रॉफिट क्या आएगा। तो सर प्रॉफिट आने वाला है इसका, अब ऐसा मत समझ लेना हर सवाल का प्रॉफिट 200 ही आता है, मैं इस तरीके से एग्जांपल ले रहा हूं, ठीक है ना, क्योंकि क्या दे रखा था कॉस्ट, और कॉस्ट के साथ प्रॉफिट किस पे बात कर रहा था, कॉस्ट। तो जब ऐसे तो डायरेक्टली परसेंटेज निकालो ना, उसमें कोई दिमाग नहीं लगाना। कुछ बच्चे थोड़ा सा स्लो होंगे तो वो सोच सकते हैं कि सर ये 200 कैसे निकाला, तो वो 1000 इंटू में 2 और 20 बटे में 100, ठीक है। अब एक और कैसे पूछ सकता है, आपको कॉस्ट दे दिया, कॉस्ट दे दिया कितना 1000, और आपको प्रॉफिट, और कुछ नहीं बोल रहा सर ये, सिर्फ उसने बोला कि आपका जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट रेशो जो है वो रेशो सर सिर्फ और सिर्फ बोल दिया उसने, प्रॉफिट रेशियो बोल दिया 25% और नथिंग, और कुछ नहीं कहता। 25%, 25% के 20% लिखते हैं, बस बोल दिया 20%। तो जब कभी भी कहे ना प्रॉफिट रेशो, तो हमेशा समझ जाना कि वो पता है किस पे कह रहा है। प्रॉफिट रेशो बोला और ये नहीं बताया तो हमेशा समझ जाना वो सेल्स पे कह रहा है। वो किस पे कह रहा है, सेल्स पे। तो अब यहाँ पे कहानी क्या है, कॉस्ट है और प्रॉफिट ऑन सेल्स है, तो इक्वेशन बनाना पड़ेगा। हमें फाइंड क्या करना है सर, हमें फाइंड करना है प्रॉफिट या लोडिंग, तो हमें इक्वेशन बनाना पड़ेगा। Sales is equal to cost Plus profit. Sir sales कितना है? सर सेल्स कितना है? नहीं पता सर, ये हज़ार रुपए है। सर प्रॉफिट कितना है? बीस परसेंट, लेकिन किसका? सेल्स का, तो एक्स बाई फाइव हो जाएगा। जब इस वैल्यू को आप सॉल्व करेंगे, इस वैल्यू को जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका आएगा, पूरा ही सॉल्व कर देते हैं, कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर शॉर्टकट मार रहे हैं। X माइनस में x by five is equal to हज़ार, ये पाँच चार एक्स आ जाएगा, divided by five is equal to एक हज़ार, पाँच से मल्टीप्लाई हो जाएगा, पाँच हज़ार is equal to four x, x is equal to पाँच हज़ार डिवाइडेड बाय चार, तो कितने आएंगे? पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी पाँच दूनी दस, और कितने बचे? पाँच, बारह सौ पचास, ठीक है, कितना आ गया? बारह सौ पचास। किसका वैल्यू आ गया सर? एक्स का आ गया, और that is ये क्या है हमारा? सेल्स है। आपको पता चल गया सेल्स भैया बारह सौ पचास का और सामान कितने का था, तो प्रॉफिट निकल सकता है, प्रॉफिट आ गया। समझ में आया? यानी क्योंकि अगर अकाउंट को हम देखें ना ध्यान से, तो अकाउंट का मेन फड्डा ही तो यही है कि इसके ऊपर आपका प्रॉफिट इंक्लूडेड होगा, उसके प्रॉफिट को निकाल के इधर रखना है, that is loading या पहलो रिजर्व। अगर आप उस प्रॉफिट का हिस्सा ही नहीं निकाल पाए तो आप तो कर ही नहीं पाओगे इसको। और एग्जामिनर हमेशा आपको किस टर्म्स में देगा, ऐसे नहीं बताएगा कि पाँच हजार का सामान छह में बेच रहे हैं, हमेशा बोलेगा कॉस्ट प्लस पच्चीस परसेंट या बोलेगा सेल्स पे ट्वेंटी परसेंट, तो वो हमेशा किस में टर्म्स में बात करेगा, परसेंटेज के टर्म्स में। चलिए अब कुछ परसेंटेज भी देख लेते हैं जिसको आपको याद रखना है। सर क्या रखना है परसेंटेज? आपके कॉस्ट पे कुछ इंफॉर्मेशन गिवन होता है सर, किस पे गिवन होता है? कॉस्ट के ऊपर। और कुछ इंफॉर्मेशन गिवन किस पे होता है सर? कुछ इंफॉर्मेशन गिवन होता है हमारा सेल्स के ऊपर, ठीक है ना। एकदम बढ़िया से मस्त तरीके से कर लेते हैं इसको, और इसको याद रख लीजिएगा आप, सो that आगे आपको काम आएगा। ये लाइन खींच दी हमने। तो अगर कॉस्ट के ऊपर बात करें हम, इधर से भी खींचते हैं, अगर हम कॉस्ट के ऊपर बात करें तो कॉस्ट के ऊपर अगर बोला जाए ना कि आपका 20% है, तो इसके ऊपर होगा आपका 16.66%। अगर यहाँ पे बोला जाए 25% है तो यहाँ पे होगा सर 20%। यहाँ पे बोला जाए आपका कि 33.33, या फिर इसको बोला जाता है इस तरीके से 33 वन बाई थ्री परसेंट, ठीक है, तो इसको वन बाई थ्री भी बोल सकते हैं, तो ये होगा यहाँ पे 25%। अगर यहाँ बोला जाए ना 50% है तो यहाँ पे होगा 33.33 परसेंटेज, या कह सकते हो वन बाय थ्री। अगर ये आपके कुछ है जो कि बार बार पूछे जाएँगे, जैसे कि पिछले सवाल में देखिए आपको मैंने बोला था 20 परसेंट है तो 20 परसेंट सेल्स पे है और ये कॉस्ट है, जब दोनों डिफर है तो इसको हमें कन्वर्ट करना होगा। अगर इस वाले परसेंटेज को हम कॉस्ट पे कन्वर्ट कर दे तो डायरेक्ट निकाल सकते हैं। तो 20 परसेंट अगर सेल्स पे होता है तो कॉस्ट पे कितना होता है, सेल्स पे 20 तो कॉस्ट पे ऑटोमेटिक कितना होता है 25। तो आप फटाफट से देखिए, आप हज़ार पे 25 निकालते तो पूरा ढाई सौ रुपये आ जाता। समझ में आया? एग्जामिनर इससे ज़्यादा आपके साथ नहीं खेलने वाला, उसके पास ये परसेंटेज है और यही परसेंटेज देगा। तो आपको याद रखना है 25 20 या फिर आपका 20 16, इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। समझ में आई बात आपको? तो ये था हमारा कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, नोट कर लीजिएगा ये। तो यहाँ तक आज तक के हमने सवाल में, आज तक के आज हमने क्या सीख लिया सर? आज हमने देखा branch account. Branch account किस पे देखा? एक आईपी प्राइस पे देखा। आईपी प्राइस किसे बोलते हैं सर? सेलिंग प्राइस को ही बोलते हैं। IP price selling price is equal to invoice price या फिर लोडेड प्राइस भी बोलते हैं। सर लोडेड प्राइस किस किस पे होता है, कौन कौन सी चीजें सेलिंग प्राइस पे गिवन हो सकती है? गुड्स एंड दे सकते हैं, ओपनिंग स्टॉक दे सकते हैं, क्लोजिंग स्टॉक दे सकते हैं, रिटर्न दे सकते हैं, एबनॉर्मल लॉस दे सकते हैं, शॉर्टेज दे सकते हैं, स्पॉलेज दे सकते हैं। सर लोडिंग क्या होता है सर? लोडिंग प्रॉफिट को ही बोलते हैं और उसी को एक और नाम से बोला जाता है रिजर्व। अकाउंट के अंदर क्या करेंगे, सारी चीजें अगर ऐसा आईपी पे रहा ना हमारे, तो उसके ऊपर लोडिंग प्राइस निकाल के हम उसके दूसरी साइड में डाल देंगे, और इधर कोई चीज आईपी पे हुआ तो इस साइड में डाल देंगे। जो मैंने ग्रीन मार्कर से लिखा है वो दैट इज सारी चीजें आपके लोडिंग है। इसके बाद सर लोडिंग हमारे एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछा जा सकता है, तो सिंपली आपको मैंने बता दिया, या तो कॉस्ट प्लस 25% या 20% पूछा जा सकता है, या सीधा सेलिंग प्राइस पे आपको दिया जा सकता है। परसेंटेज निकालने के कुछ फंक्शंस हैं और उसके साथ साथ लास्ट में ये कुछ परसेंटेज है जो पूरे सवाल में यूज होने वाला है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो बताइए।